तो कैसे आप सब आप सब अच्छे होंगे तो आज फिर से स्टार्ट करेंगे इस पेसल टार्गेट मैंने वाई एससे जीडी के वी आप सब कर वाया थे और मेरे बाए मेरे से बहुत सारे जीडी से जुर्ए है अब देखो अब आज से स्पेसल चालेंज इससे सीप्यू का स् अब बहुत सारे कमेंट करें कि भाई या तुम तो खुद जीडी का ही जाम रहे तो आप क्या करोगे मेरे चैनल पर देख रहा है मेरे 171.5 मार्क्स आया है पिछले मौक में पिछले मौक में 175 जिसमें इंगलीज में 50 आउट ओ 50 था समझ रहे हो स्कोर बहुत अच्छे आई इसकोर बहुत अच्छे 45 जीके में दोरी कमरार बाकिसा में 45 प्लस आ रहे है नहीं भी स्वास होगा जाके चाल को विजिट कर गए एक बार देख ले ना और एक और चीज मे हमेशा हर एक मौक में 157-58 माक्स प्लस ही हमेशा रहते हैं और मैं कुछ अलग नहीं पराओ मिरे बाई जीटी के प्रप्रेशन करने के बाद सीधा इस पर जंब किया हूँ और मेरी इतने ज्यादा अच्छे माक्स कैसे आने लगे यह सारे चीज आपको कौन-कौन से प्लान बताऊंगा वह प्लान आपको 45 डेज तक लातार करने हैं सारे चीज आपके स्टॉंग हो जाएंगे और अगर मैं बोल रहा हूं ना अगर मैं वीक स्टूइंट कर सकता हूं तो आप तो बहुत ही अच्छे हो मेरे से ठीक है सबसे पहला चैलेंज है चैलेंज क्या है चैलें करना है कि और अगर करना की कुस्त mü भड़ीजन करना है है उसको आप अगर सीनों हम होगा है तो हमें करना है कि करना हा कि Dos 22-22 इसका सारे सिन्योनिम जो आपके SSC, CPOC, CGL, MTS, GD, समय पूछेगा है, सारे को खतम करना है, इस परकार से हम अपने चैलेंज को लेंगे, समझ रहे हैं, यह चैलेंज मेरे लिए भी इंप्लीमेंट है, आप सब के लिए इंप्लीमेंट है, और मैं यह काम करना है, स्टार्ट कर चुका हूँ, आपको भी करना होगा आपसे, अब देखो, दूसरा माक्स इंप्लीमेंट, देखो, बहुत सारे भाई को यसी पर डाउट रहता है, माक्स इंप्लीमेंट है, मैं बोल रहा हूँ, मेरे साथ, इस परकार के चैलेंज लो, रेगुलर मॉक टेस्ट, जी बाईसके, लेकिन को लगा है किम लाईस के लगाना है, अभी सबसे पहले प्रिवेसीयरकॉस्अन, ठीच पर ध्यां देना थे सबसे पर लोजिक ही है जब मैं स्टार्ट किया था नब्रवाई मैं इंगली से बहुत वीक थे इडियल में कि अभी वी उतना अच्छा नहीं है लेकिन स्कूर कैसे कर रहा हूं सबसे जोड़ी होता है आपका स्लेवस ठीक न आप देखों बहुत सारे भाई का स्लेवस कंपलीट वहां बहुत का नहीं होगा मैंने च्छा इंगलीस के हो चाहें वो भी प्यूस वादशनेसर लिए बाकी सारे टीचर संब्स कर रहा हैं उसको बात एकजाम सब्से जीडिंग रखा है और जैसे ही मैंने मौक टेस्ट लगा तो मेरे मार्क्स अच्छे आ रहे हैं इसका रीजन है स्लेबस मेरा कंप्लीट है दूसरा अंडरस्टेंडिंग अंडरस्टेंडिंग किस रीजन से बोल रहा हूँ आगे बात करेंगे तो आपके भी मौक टेस्ट अगर लगतार लगाओगे तो नंबर ओफ आइडिया जिनरेट होंगे जिसके कारान आपके स्कोर बढ़ेंगे हंड़ेड परसेंट समझ रहे हो अब देखो मार्क्स मैट्स म 45 प्लस कोशन कैसे अभी भी मेरे मैट्स में 45 प्लस कुछ मौक में आया है कुछ मौक में नहीं भी आया है लेकिन आप भी कर सकते हो कैसे भाई साब आपको पूरे देखो कुछ-कुछ 3-4 कोशन तो कैलकुलेटिव आएंगे यह 100% बात है एक दो कोशन आपको समझ में नहीं जाएगा लेगिन इतना बोलता मेरे भाई 45 प्लस को सोन असानी से कर सकते हो बसरते आपके साड़े चेप्टर पर ठीठा कमाण होने चाहिए मैं यह ने बोलता कि आप बहुत तो बन जाओ नहीं मेरे भाई प्रैक्टिस अच्छी होगी तो आराम से 45 प्लस आ सकता है अगर कनाल साथ उसके कंसटे रिवीजन के साथ कहां से कोशन पूछा यह उसके संदिए तो यह प्रकार सापको मैस मैस के इनप्रूपog और और फिर टेस्ट दो देखो इंप्रूव हो जाएंगे और एक और इंप्रेंट बारता है आपका सेक्ष्णल मॉक भी टेस्ट लगाया करो जिससे आपके और मार्क्स इंप्रूव होने ही होने हैं अब देखो इंगलीस का मांक्स भाई साब बहुत सारे भायों कमेंट आ रहा है कि कि भाया मैं हिंदी मेडियम सो इंगलीस को कैसे करा करूं दो इंगलीस के दूतीन फंडे होते हैं दो कुछ-कुछ बच्चे होते जिनकी इंगलीस में थोरी बहुत अच्छी होती है लेकिन ग्रेमर उन्हें भी पढ़ना पढ़ता कि कॉम्टेटी एक्जाम में आपको सारे करने हीं दो दो सबसे इंपोरेंट आपको इडिटोडिएल पढ़ना पढ़ेगा धा रवैसेश यर लगातार कोड़र करना पढ़ेका जो मैं टिलिग्राम पर आपको हर दिन A, B, C, D, हर एक वर्ड का सारा प्रिवेसियर कोस्टन जितने भी आ रखे है उसके 5-10-10 मीनिंग वाले मेरे नोट्स जो है वो मैं टिलिग्राम पर प्रवाइड करूँगा ताकि आपको सिनोनिम एंटोनिम की टेंसर नहों बाकि आप इडिटोरियल बहुत सारी टीचर ने करवा रखा है ठीक ना कहीं से एक अंडरस्टेंडिंग नालो उसके हिंडिंग मीडियम सोन नहीं कुछ करो तब आपकी मैट्स इंगलीज में आपकी स्कोर बढ़ेंगे नहीं तो अगर अंडरस्टेंडिंग नहीं बढ़ा है फिर आपको पाच लेगा कि आपकी क्लोज टेश्टों भी मार्स नहीं आएंगे साथ के साथ कुछ जो कोस्टन आएगा उसको इलिमनेट नहीं कर पाऊगे क्योंकि हर एक चीजों का मीनिंग हमें थोड़ी न पता होगा क्योंकि हम तो इंसान है यार वर्ड कुछ भी हो सकता है तो आपको वह इलिमनेशन मेथड बहुत इंपोर्डेंट है तो कैसे इलिमनेशन मेथड हम कर पाए कैसे इलिमनेट कर पाए तो इसके लिए आपको सबसे इंपोर्डेंट क्या है उसके लिए आपको सबसे इंपोर् बहुत बहुत होता है और एक चीवादू मिलवाई जीके से सारे भाई को डर लगता है लेकिन इस डर को खदम करने के लिए मैं बस यही चीज़ वह लूँगा चूप चाप जाके कुछ नहीं पढ़े हो तो ठीक है कुछ पढ़े हो फिर भी ठीक है कॉंसेप्ट को रिविजन करो लेकिन नहीं पढ़े हो तो अब से आपको प्रमार सर प्रमार एसससी चानल जानते ही होगे वहां से जाके पीवाई क्यू स्रीज को कंप्लीट करो जो स्रीज थर्ड अभी चल रहा है उसको कम से कम लगवत के 50 वीडियों के साले खदम कर देना पे नभी होंगे आपको बहुत सार रहे कि वह सर बहुत लिखवाते आपको वह कर लिए ना उसके वाल में इतना बहुता हो जी के कुछ भी नभी पढ़े हो ना फिर वह स्कोर आप आसानी से 30 प्लस कर सकते हो तब ही कर सकते हो जब आपकी इस पर रिवीजन हो अच्छी रि स्लेवस कर लो पांच घंडे का है उसी तरह जग्रॉफिका उठालो कम्प्रेट कर लो तो ऐसे भी करके स्लेवस कम्प्रेट कर सकते हो और पी वाई क्यों को लातार लेनी है तो थोड़ी सी तो महिनत करनी पड़ेगी आपको मुझे पता है कि यह इतना आसान भी नहीं है ल alternate days पे mock test लगाओ ठीक है और अपना score share करना है आपको मैं time दूँगा share करना है साथ 22 को पबलीग कर दूँगा ठीक है और शारे भाई को अपने अपने टेस्ट के इसको शेयर करने है सेयर करने के साथ-साथ देखो मेरे बाई सुनो मैं भी सेयर करूँगा आपको भी सेयर करने है साथ-साथ जो भी कोस्टन में डाउट है जो भी कोस्टन में डाउट है जिसको भी डाउट होगा जैसे मैट्स का तो टेलिग्राम पे सेर करने है उसको मैं सॉल्व करके भेजू या उसमें का कोई बच्चा सॉल्व करके भेजे उससे कोई फरक नहीं पड़ता साथ से नौ तक आपको भेज देना है और सबसे इंपोर्णन बात तेलिग्राम से जुरूगे तो साथ के साथ आपको यहाँ पर क्या बोलते है आपको इंगलीज का सीनोनिमेंटों नहीं मिलेगा साथ के साथ जितने भी आपके कोस्टन जो फट जाएंगे आपके मॉक्टिस लगाने के टायम यहाँ पे सेर कर दोगे कोई नो कोई सॉल्व कर देगा ने तो मैं सॉल्व कर देगा मैं खुद सेर करूंगा याद रखना है मैरे बाई मैं खुद एक स्टूडेंट हूँ और यह चैलेंज उस बच्चे के लिए जो कंसिस्टन नहीं हो पाता इस वज़े से मैं यह चैलेंज ले रहा हूं और मैंने ऐसे ही SSGD में मिलिया और बहुत सारे बच्चों का बहुत अच्छे माक्सा है ठीक है तो मैं बस आपके भाई के नाते आपके दोस्त के नाते आपके छोटे भाई जो वो समझना समझो लेकिन आपको कंसिस्टेंसी मैं करवाँगा साथ के स्पेशल क्या एक और एक और इन्पॉर्डेंट सबसे स्पेशल बात यह है कि कभी-कभी सटर्डे चैसंडे और जैसे एकजाम के आपके पचीज दिन बचेंगे फिर रात के दस से दस से नगा में कितने टाइम तक लाइव रहूंगा मैं मैं स्टडी करूंगा और आपको भी करवाँगा लगतार निरंतर मेनत कोई एक टॉपिक उठा लूँगा सीधा उसकी रिवीजन आपको भी करने है अपने घर में बैटकर मैं भी यहां पर आपको पढ़ते रहूंगा आपको भी पढ़ना है मेरे साथ इस टड़ी विथ लाइव पढ़ना है तो यह सारे चीज सब आपकी भी कॉंसिस्टेंसी आपकी भी डेडिकेशन इसमें बहुत जोड़त है तब ही इसको रच्छा होग और मेरे भी मेरे भी इससे पढ़ाय में बूस्ट होंगे तो यह तो मेरा भी फैला है और आपके भी फैले ठीक ना तो जो जो भाई नया जूरत जाए भाई चानल को सब्सक्राइब लाइक और सेर कर देना बाकी पता है ना वीडियो नहीं देख्यों बहुत लड़ागे ब महीं से परो कोई फर्ग नी पड़ता बस यहीं बोलेंगे ना रेगुलरेटी इदक की ओप सक्सेस मेरवाई बिना रेगुलरेटी कंसिस्टेंस के कोई सेलेक्शन नहीं होता समझे ना पिना मॉक टेस्ट के सोचोगे ना कि ऐसे उराध देंगे नहीं होगा उड़ेगा देवान का सीनोनीम एंटोनीम औरेडी जो जीतने प्रिवेसे में पूछेगा सी जील से प्यों एमटीस जिसमें भी साय अपलोड कर चुका उसको जाके एक बार देख लेना उसको उसको एक बार क्या करना नोर्स बना के त्यार कर लेना ठीक ना फिलाल इतना ही जहिन जैभ वड़के कोई स्लिक्सन ना होता याद अगना घिसना तो पड़ेगा बाई जैसे घिसो मेरे साथ राके घिसो या किसी के साथ राके घिसो घिसना तो पड़ेगा समझके जहिन जैभारत बंदे मातरों